जय हिंद दोस्तों, मैं बचपन से कहानी सुनते आ रहा था कि कहीं पर नाग और नागिन पत्थर के बन गए हैं, जो बारेंदा पहाड़ से निकलकर स्वर्णरेखा नदी जा रहे थे, लेकिन रास्ते में ही दोनों पत्थर के हो गए, यानी कि सिद्ध हो गए हैं। तो मैं अभी इस वक्त उसी जगह पर खड़ा हूं जहां पर ये नागिन जो है पत्थर की बन गई है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये नागिन है और ये मेरे से भी ऊंचा है, करीब मेरा ऊंचाई छः फुट है, छः फुट से भी ज़्यादा आठ फुट से कम नहीं होगा। आप पीछे देख सकते हैं यही वो नागिन है जो पत्थर की बन गई है। तो कहानी है कि ये नाग और नागिन दोनों बारंदा पहाड़ जो आप देख सकते हैं इधर है, यही बारंदा पहाड़ हुआ। तो ये दोनों बारंदा पहाड़ में वास करते थे। ये बहुत दिनों माने ये बहुत वर्षों पहले की बात है। तो ये दोनों ने सोचा कि अब यहाँ खाना पीना का हम लोग का कमी हो गया है, पानी का भी दिक्कत है, तो हम लोग चलते हैं आगे पूरब दिशा में जो स्वर्णरेखा नदी है वहीं पर जाके हम लोग वास करेंगे। ये दोनों पहाड़ से चले, नाग और नागिन, और चलते चलते ये लोग रास्ता में जो दुलमी गांव है, दुलमी गांव पार करने के बाद इन लोगों को प्यास लगा, भूख लगा, तो चलते चलते थक गए होंगे, तो सोचे भाई कितना दूर है। तो उसी में ये लोग खड़ा होकर दोनों देख रहे थे। जैसे ही खड़ा हुए वैसे ही दोनों सीध हो गए, यानी कि पत्थर के बन। जब ये पहाड़ से चले थे स्वर्णरेखा नदी में वास करने के लिए, वहीं पर परमानेंट रहने के लिए, तो भगवान भी सोचा कि अगर ये नदी पहुंच जाएंगे तो बहुत सारे जीव जंतु, बहुत सारे मनुष्य को ये लोग हानि पहुंचाएंगे, तो इसलिए ये लोग को नदी जाने से रोका जाए। इसलिए जैसे ही लोग दोनों खड़े हो गए देखने के लिए भाई नदी कितना दूर में है, वैसे ही दोनों पत्थर के बन गए हैं। यहाँ पर nagpanchami के दिन पूजा अर्चना भी होती है और बहुत बड़ा मेला भी लगता है। और ये नागिन का जो दूसरा साथी है, यहाँ से लगभग चार सौ पाँच सौ मीटर दूर में स्थित है। हम लोग उसको भी मैं उसको भी देखने जाऊंगा और उसके बारे में भी बताऊंगा। लेकिन ये विशालकाय, बहुत ही विशालकाय नाग है। अब खड़ा हुआ देखिए इतना ऊंचा दिख रहा है, आठ फुट से कम नहीं होगा। और उसके बाद धरती में भी नीचे बहुत लंबा सा है। ये कुछ गांव वाला से मैंने बात किया था तो गांव वाले भी बताया कि नीचे भी ये दबा है, क्योंकि बहुत वर्षों पहले वर्षों पहले की बात है, तो कालांतर में धीरे धीरे ये नीचे मिट्टी से दब गया है। जो बाहर का हिस्सा है वही अभी दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं कितना ही विशाल है ये। तो बहुत ही बड़ा ये नाग और नागिन दोनों बहुत बड़े बड़े विशालकाय थे। अगर ये दोनों सही में नदी पहुंच जाते, वहाँ वास करने लगते, तो बहुत सारे जानवर, बहुत सारे मनुष्य, जीव जंतु की ये हानि पहुंचा सकते। तो गांव का एक बच्चा से मैंने पूछा अभी कि भाई नाग किधर है, ये तो रास्ता के किनारे ही है एकदम। ये देखिए ये बंगाल जाने का रास्ता है जो सोनारेखा नदी आप जा सकते हैं। इधर दुलमी गांव है, तो दुलमी गांव से ये रास्ता आया हुआ है इधर। तो ये रोड के किनारे ये नागिन है यहाँ पे। तो नागिन को तो मैं आप लोगों को दिखा दिया। अब जा रहा हूँ नाग को देखने के लिए, वो कितना दूर में है। तो बच्चा ने बताया कि ज़्यादा दूर में नहीं है, दो तीन सौ मीटर की दूरी पर स्थित है। तो उसको भी जाके मैं एक बार देखता हूँ और आप लोग को भी दिखाता हूँ। वीडियो में आप लोग कंटिन्यू बने रहिए। तो अभी मैं दोनों दो बच्चे को स्कूटी पे स्कूटी में बैठा के और ले जा रहा हूँ। थोड़ा सा दूर जाने के बाद मुझे मिलेगा, तो मैं रास्ता नहीं देखा था, तो दोनों को बैठाया पीछे और बोला कि मुझे दिखा दो जाके। और ये वाला रास्ता है, अच्छा अच्छा। तो ये दोनों मुझे रास्ता दिखाते हुए लेके जा रहे हैं। तो आगे जाके देखते हैं कहाँ पे नाग सिद्ध हुआ है। ये रोड से थोड़ा सा हट के है, इधर झाड़ी में। ये देखिए हम लोग आ रहे हैं, कच्चे कच्चे रास्ता में आ रहे हैं। अच्छा ये वाला है। ओ तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पहुँच गए। यहीं पर गाड़ी खड़ा कर देते हैं। ओ यहाँ पे है ना। ये दोनों बच्चे मुझे लेके जा रहे हैं। हम लोग पहुँच गए हैं सामने। यहीं पर बगल में नाग है, जो ये भी पत्थर के बन गए हैं। ये देखिए ये गांव के किसान लोग यहाँ पर टमाटर वमाटर की खेती किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है नाग। ये तो उससे भी बड़ा लग रहा है ना। हाँ, तो अभी दोस्तों उसके ये नाग के पास हम लोग पहुँचे हुए हैं। ये सीधा है बिल्कुल, उसका तो फन ऐसे इस टाइप का पूरा बिल्कुल ही सांप जैसा लग रहा था। ये भी आप देख सकते हैं, ये भी मेरे से बहुत ही ऊंचा होगा। तो दोस्तों आप अभी देख सकते हैं हम लोग नाग के सामने पहुंचे हुए हैं। नागिन रोड के किनारे थी और ये थोड़ा सा दूर में है। ये वही नाग, वो नागिन थी, ये नाग है। ये दोनों ही वही बारंदा पहाड़ से निकलकर सुवर्णरेखा नदी की ओर जा रहे थे। और जैसे ही लोग सर उठा के दोनों देखे भाई नदी कितना दूर में है, दोनों एक साथ सर उठाए, उस समय ये सीध हो गए, पत्थर के बन गए। ये भी देख देख सकते हैं कितना ऊंचा है, इतना मेरा हाथ भी अभी नहीं पहुंच रहा है। तो इतना विशाल का सांप ये दोनों यहाँ पर हैं। ये दोनों, ये जगह जो है दुलमी गांव, जो रांची जिला के सोनाहातू प्रखंड अंतर्गत एक गांव है जो बंगाल से सटा हुआ सुदूरवर्ती क्षेत्र है, जहां पर गांव के बाहर यानी दुलमी नामक गांव है। गांव के बाहर ये दोनों सांप नाग और नागिन जो पत्थर के बने हैं, जो सिद्ध हुए हैं, ये दोनों यहाँ मौजूद हैं। nagpanchami के दिन यहाँ पर बहुत ही बड़ा मेला का आयोजन होता है। दोस्तों अभी हम लोग नाग को देख के फिर दोबारा ये नागिन के पास आ गए हैं। आप ऊंचाई मेरा देख सकते हैं, ये भी बहुत ही विशालकाय है। और अगर आप इस जगह आना चाहते हैं तो यहाँ आने के लिए चार रास्ता है। रांची से सोनाहातू, सोनाहातू से एड्रमहातू, जाड़िया होते हुए दुलमी, और दुलमी के बाहर ये जगह है। दूसरा रास्ता है रांची से टिकर रंगामाटी, टिकर रंगामाटी से मिलन चौक होते हुए दुलमी। और तीसरा रास्ता है रांची से सिल्ली, सिल्ली से फिर बरंडा होते हुए दुलमी। और चौथा रास्ता है आप बंगाल से इधर पुरुलिया बागमुंडी से होते हुए डांगडुंग जो पुल है सुवर्णरेखा नदी में, उस नदी को क्रॉस करके आके यहाँ आप देख सकते हैं। तो I hope video आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी।